खबर शुरू करने से पहले Lallantop अड्डे से जुड़ी एक जरूरी सूचना।
तारीख 10 December है, वक्त दोपहर दो बजे से, जगह विंध्यवासिनी पार्क या वी पार्क और शहर निराला, अद्भुत, प्रेमी शहर गोरखपुर।
अब बढ़ते हैं खबर की तरफ। UP के आगरा जिले का बाह विधानसभा क्षेत्र मंगलवार 7 December को जंग का मैदान बन गया। इस जंग में खास बात यह थी कि इसमें दोनों ओर भाजपा के ही नेता और समर्थक थे। बीच सड़क पर ही जमकर पत्थरबाजी हुई, गाड़ियों के शीशे तक तोड़ दिए गए। हालांकि गनीमत यह रही कि इस घटना में कोई भी गंभीर रूप से घायल नहीं हुआ। आज तक के रिपोर्टर अरविंद शर्मा की रिपोर्ट के मुताबिक आगरा की बाह विधानसभा सीट से इस समय पूर्व मंत्री राजा aridaman singh की पत्नी पक्षालिका सिंह विधायक हैं। वहां से 2022 के विधानसभा चुनाव में पूर्व ब्लॉक प्रमुख सुग्रीव सिंह चौहान भी टिकट के प्रयास में लगे हुए हैं। इसे लेकर काफी समय से aridaman singh और सुग्रीव सिंह के बीच वर्चस्व की जंग छिड़ी हुई है। बीते मंगलवार को दोनों के समर्थक आमने सामने आ गए और जमकर पथराव हुआ। इस उपद्रव में आधा दर्जन से अधिक गाड़ियों के शीशे टूट गए। मौके पर पहुंचे भारी पुलिस बल ने जैसे तैसे हालात को नियंत्रित किया। पूरा मामला क्या है आपको बताते हैं। अरविंद शर्मा की रिपोर्ट के मुताबिक मंगलवार को बाह विधानसभा क्षेत्र में राजा aridaman singh अपनी विधायक पत्नी के साथ जन जागरण रैली निकाल रहे थे। रैली विरोधियों को राजनीतिक ताकत दिखाने के लिए ही ये निकाली जा रही थी। बता दें कि जब यह रैली पिनाहट कस्बे के नंदगवा चौराहे पर पहुंची तो aridaman singh और सुग्रीव सिंह के समर्थक आमने सामने आ गए। दोनों गुटों में पहले गाली गलौच हुई और फिर पथराव होना शुरू हो गया। पथराव होते ही बाजार में भगदड़ मच गई। सूचना मिलते ही तत्काल एसपी सिटी विकास कुमार कई थानों की फोर्स के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और स्थिति को संभाला। इसके बाद विकास कुमार ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि अब मामला शांत है, पुलिस घटना की जांच कर रही है और दोषियों के खिलाफ उचित कार्रवाई की जा रही है। उपद्रव की गंभीरता को देखते हुए इलाके में भारी पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। एक दौर में पूर्व ब्लॉक प्रमुख सुग्रीव सिंह चौहान पूर्व मंत्री राजा aridaman singh के बेहद करीबी होते थे, लेकिन अब सियासी दावपेच के बीच दोनों के बीच दुश्मनी हो गई है। aridaman singh बाह सीट से छह बार विधायक रहे। 2017 में उन्होंने बाह से अपनी पत्नी पक्षालिका सिंह को चुनाव मैदान में उतारा। वे UP में राजनाथ सिंह के मंत्रिमंडल में पहली बार मंत्री बने थे। इसके बाद समाजवादी पार्टी में शामिल हुए और सपा सरकार में कैबिनेट मंत्री का पद उन्हें मिला। हालांकि BJP नेताओं से नजदीकियों के कारण सीएम akhilesh yadav ने अरिदमन को मंत्रिमंडल से हटा दिया था। इसके बाद विधानसभा चुनाव के ठीक पहले यानी साल 2017 में उन्होंने अपनी पत्नी पक्षालिका सिंह के साथ दोबारा भाजपा का दामन थाम लिया। आपके लिए खबर लिखी है हमारे साथी अभय ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।